बिस्मिल्लाहिर्वामानिर्रहीम, अस्सलाम उलेकुम नाजीर, मैं हूँ मुहम्माद जुबेर और मेरे साथ मुझूद है वजीहा जुबेर नाजीर, आज हम लेकर आए हैं एक बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक, जिसके बारे में अक्सर वालदेर हमसे जिकर करते हैं और अपनी परिशानी का इजहार करते हैं नाजीर, एक बहुत कशोबन प्रॉब्लम ये हैं कि बच्चे हमारी बात नहीं सुनते हैं और और मुहबत की दो बिलकुल भी नहीं सुनते हैं या नि जिए जिन प्यार मफबशा बिंजाये आप लोग केते हैं कि प्यार महबब से समझाना चाहिए, हम प्यार महबब से अवाज देते हैं, एक दफ़ा देते हैं, दो दफ़ा देते हैं, तीन दफ़ा देते हैं, नहीं सुनते हैं, जब चीखते हैं तो सुन लेते हैं, जब चीखके भी नहीं सुनते हैं, तो दो थपड पिट के सुना है और हमारे बच्चे भी पिट पिट के सुनते हैं नाजरेन सीर्स टॉपिक है तो समझना जाएए कि बच्चे आपकी बात क्यों नहीं समझ रहे हैं और जिन वालदेन की बात बच्चे डांट के बात सुनते हैं या मार के बात सुनते हैं तो उसके बात होता है कुछ अर्शे के ज़ाद उनकी ना तो डांट का इसा रहता है ना मार का को इसा रहता है अब बच्चे आसा पतमीज होना शुरू हो जाते हैं फिर बालदेन बच्चे सब डरना शुरू हो जाते है तो आज हम बात करेंगे ऐसी मौज़ू पे क्या वजूहात हैं कि बच्चे एक दफ़ा की बात नहीं सुनते हैं और क्या करें कि बच्चे आपकी बात सुनना शुरू करते हैं क्योंकि जिन घरानों में बच्चे माबाब की बात सुनते हैं वो बहुत ही खुशाल घराने होते हैं खुबसूरत घराने होते हैं, महबत भरे घराने होते हैं, तो वजी आपको बताएगी, कि जब चीक शीक के बच्चों को सुझाया करती थी, तो बच्चे नहीं सुनते थे, और कभी सुनने थे, कभी नहीं, लेकिन प्यार महबत से या विरों ने एक टेक्नीक सीखी, तो किस बच्चों के बात सुनने चुरू पर तो पहले कर हैं, बच्चे बात सुन्ने फूंने कृमारी हैं, जो बच्चों को नहीं होते हैं, जब आहिन सून हो कहते हैं, मैं आप मतै direction, चाने हैं सुन लूभा। जिले से कमरे सेफ करें काम केंगे थे म disyg कर और तौन काम करती है गहतीज़ इस प Enemy लिए पर छोड़ जाता है परların अजम्म म모को एक आजीब बादी होती है कि जिम्ला अभने में इस मैं होले छो ङतिो जटा लो narciss जहां पर यह बात समझ लें जहां पर यह बात कही जा रही होती है कि तुमसे कितने दाफ़ा कहती है तुम बात नहीं समझ रहे या तुमसे कितने दाफ़ा कहना पड़ेगा जो तुम यह काम करोगे जहां पर आपको लगे कि आप यह जुम्ला बोलते हैं समझ लीजिए के बच्छे अब वहाँ पर कम इक दफा की بात तो नहीं सुनेंगे वहाँ पर आपने बच्चों को तयार कर दिया इस बात के लिए कि एक दफा की बात नहीं सुनखें मैं करी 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 बार कहती हूँ तो तौनगे बात सुननेगे तो आप reinforce कर रहे हैं, इस बात को मजबूत कर रहे हैं, कि हमारे घर में एक दफ़ा की बात नहीं सुने जाती, जहां पर आपने बात reinforce कर दी, तो यखीन करें, वहाँ पर बच्चे आपकी दफ़ा की बात नहीं सुनेंगे। दंच्कियों की बाद है, तो बहुत सी इमाई कहती है, चोड़ा मैं खुद कर लोंगे, वह बढ़ा खतर नाक हो जाता है, बाद आप बच्चे कहते हैं ठीके खुद ही कर लें, वह बढ़ा नाक हो जाता है, अब क्या कहा जाए सुरत हाल में, यह हमारे ज़माने में जब अच आए मेरा बाया दो में जारी हो, मैं खुद ले आउंगी, सबजी लानी है, कुछ लेकर आना है, कोई जीज लानी है, तो हम्मी अब कहती थी ना, तो हम तीन भाई, जो उस वो आस पास होते थे, तो उसमें भी देखें क्या चलाकिया होते थी, हमें पता था कि जो मुझसे अबाया मिल जाता था, तो जो बड़े भाले भाई हैं, वो कंप्रमाइस करते थे, चला अच्छा में लेकर आ रहा हूं, और वो लेकर आजाए करते थे, तो हम भी बहुतने शरी बच्चे नहीं थे, तो अच्छा होता ही है, कि जरूरी नहीं कि बच्चे इतने सेंसिटिव लेकिन आपकी जब धंकियां बार-बार होंगी ना, कि मैं खुछ जा रही हूँ उठके, तो इसका असर आहसा हैसा खत्म हो का पहली बात, दूसरी बात, बच्चे भी धंकिया देना सीखते हैं, अपने काम निकलवाने के लिए कभी कुछ धंकी, कभी कुछ धंकी, कभी कु अब अब बच्चे ने कमरा साफ नहीं किया, तो आप इस पर अमल नहीं कर सकती हैं, कि आप अपनी वालदहार नहीं जाएं, या बच्चे साब ने कहा तुमने अपना हुआ कंप्लेट नहीं कहना, तो तुम्हाई जो कजन्स आये हैं, तुम्हें खेलने नहीं दोंगी, ये पॉसिबल नहीं है, यूँ पॉसिबल नहीं है, आप खेलने नहीं देंगे, तो बाकी लोग फोर्स करेंगे, कि भेजो इसको खेलने दो, तुम तो ऐसा करती हो, वैसा करती हो, फुप्यों के बच्चे होंगे तो अलग इस बन जाएगा, तो आप बच्चे को नहीं रोक सक करती है, यह आपने का कि सारे के सारे जो ट्वाइज है, अगर नहीं सामेटे ना, मैं सब भार फेक दूँगी, फेकने वाली हिम्मत आत्वी जबार से तो है नहीं, इस बार फेक भी देते हैं, लेकिन मैं गएर हक्किकी की दंगी नहीं देता है, मैं तो एक चीज कहूँग कि मैं फेक दूँगा, जो मुझे पता है कि मैंने दिलाई है, या जो मुझे पता है कि बच्चे को पसंद है, और वो किसी करीबी रिष्टेदार ने नहीं गिफ्ट नहीं किये, हमने उस अपने पॉकेट मनी से खरीद दिये, या हमने उसको दिलाई है, तो हमें पता होता ह कि धंगिया हक्की की कौन सी है और गयर हक्की की कौन सी है हम क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते हैं और माइं इमोरिशनल वा कहते हैं सार एक लुए फिक दूँगे मैं तो परता एक लुए नहीं फिक सकते हो देसरी बास जो हम घलापी करते हैं गहरी बहस करना यानि आपने एक बच्ची से पहा है किetzt पधाना मम श्कुर hall रहे हैं, या उस ना किया दिया तुम किया रहती है अडिके से उस दो खिया लिए ख Geschability सब्सक्राटी, अब उस बतें उसक्क्राइषा क्रूं कना और हम ने ज़ पैरेंट्स भाप अगरती कर जाते हैं बहुत बड़ीगलती कर जाते हैं कि वह बात नहीं सुनता है फॉर मना करता है वह उसके शम highlights कम कासी है इस उससे तो हर काम कहा जाएगा, पता नहीं काम कर लेगा, यह बड़ी खुतर नाक होती है, यह बच्चों में आपस में नफ़त काया है, बच्छा हम करते हैं, कि बिच्छा आराम से बात नहीं सुन रहा हैं, तो हम चीखना शुरू कर देते हैं, अब चीखने से होता कि आप हो जाता है और खराब रिलेशन जो हो तमाम गुरायों की जड़ें अग्या आपका रिलेशन खराब हो गया बच्चे के साथ अब तो कोई हम्दब भली नहीं है पिर ना जब तक वो रिलेशन दुबारा से ठीक नहीं हो जाता है यह आपकी सही बात भी उसको गलत लगेगी आ बात का खास ख्याल आपको रखना है अच्छा हमने बात कर लिया है खलतियों कि कि हम क्या खलती करते हैं जो बच्चे हमारी बात नहीं सुनते हैं लेकिन अब हम बात करेंगी कि हम क्या काम करें जिसकी वजह से बच्चे हमारी बात सुनें कि हम उसके बात कर लेते हैं पहली तो वह अजीत प्रूइब हस्ते हैंा कि हम सवाल क्या कर रहे हैं। आप क्या कुछ रहे हैं हमसे बच्चा बात नहीं सुनता। और आप कहा हैं बच्चे कर는데 नहीं बनावा या नहीं बनावाई। तो मेरेका इसके जवाब बैब होest. SaubShow क्यम जरूरी करनीे है। मैं खुबसूरती से आप देती हैं, हम तो साथगी से देती हैं, देखें, इसमें यह होता है कि बच्चे ने भी अपने दिवा में रोटीन मिनाई भी होती है, जिसमें अपने घर की मिसाल दूँ, मुझे पता है कि मुझे अपने बच्चों से किस वाक काम करवाने है, मुझे बच्चों के साथ मेने कुछ प्लैन किया हुआ है, इस टाइम आप बच्चों को तंग नहीं करेगी, बच्चों को निश्टेगी. मुझे काम कहना होता है, और आप बच्चों को कहाएंगे शर्ते हैं. मैंन से क्या है। आप इसको किस वnote किस वत कर वाएंगी। सकतरुछ कुरवाएंगी। रङाऊंदी कि मैंन से थी। चम्षों नहीं पुकली क्षिए। करेंगे। जैनि मैं बिनसी तूर है। और समय नगरी क Industry उद्छे साथ। ह Але लोадцब पुज़ा हम इनकी और फिर पांच से साथ हम बच्छe ori नहीं यो हम बच्छों को बच्छों कर टाइन दे नहीं जिस तरह हमने हमें संदगी हर खराब कर दी हम अपको लेकिन एक घुंटे के बाद आपने क्या किया है उस पहले भी मुबाइल ले लिया या उसके बात तर उसको यूज़ करने दिया आप ने बच्चे की रूटीन का सब्सक्राइब खयाल नहीं रखा न तो बच्चा आपकी बात अपने उसके रहांजा से नहीं माने गा कि याँ बच्चे से काम कहेंगे तो बच्चा आपकी बात कता ही नहीं कह रहे हैं वकिज के है नosobail चैसे में यूज बार अप बच्चे के तवज्ञ अपनी तरफ करें उसके बात उससे काम कहें. वर्ना बचा बास उने गई नहीं फिर आपकी? यह तना इंपॉर्टन है कि हम क्या करते हैं? बच्चे की तवज्ञ हासिल ही नहीं करते हैं. क्लास में देखते हैं, मैं बड़ा इंज्टॉय करता हूं कि बाद अबाद होता है दो बैच्छे हसी मजाग में लगे हैं सब्सक्राइब एहसन और उमर ने दोनों आपस में हसी मजाग कर रहे हैं अब मुझे पढ़ाना है जब तक सारे बच्छों के अटेंशन में यह तरफ नहीं होगी तो मैं अपनी बात उनको करने में कर रही नहीं सकता अब मैं आवाद दो को एहसन एहसन साथ हसी मजाग में लगे हैं दोसके साथ अब क्या होगा पूरी क्लाव एहसन को देख रही है अब मैं उमर को आवाद दो उमर वो दोनों बाते पहले हैं होँ हसर हैं दोनों अब पूरी क्लास उनको देख के हसरी है उनको दुनिया जाका होश ही नहीं है दो दौपा आवाज देती हैं उनको पता ही नहीं है अब मुझे बताएगी जब तक उनकी तबज्ज़ में लिए तरफ नहीं होगी तो उनकी attention में हासिल नहीं करूंगा तो मैं अपनी बात उनको समझाओंगा कैसे सुनी नहीं रहो process नहीं कर रहे फिर मैं गुस्सा करनो क्या मेरी बात क्यों नहीं सुन रहे यह तो मेरी बेवकूफी है ना समझदारी यह है कि मैं जब बच्चों की attention ले लेता हूँ फिर जब बच्चे चौक के मेज़ा देखते हैं सब गुदे के हसर होते हैं तो फिर वो थोड़ा से शर्मिंदा होते हैं फिर जब मैं उनसे बात कहता हूँ तो उसके बाद उनके लिए मेरी बात को समझना मुम्किन होता है जब वो दोनों हसी मुदाग में या अपने काम में या किसी चीज़ में इतने बुरी तरह इंगेज़ रहे इतने इन्वाल्व हैं कि सुनी नहीं रहे तो फिर वो मेरी बात को प्रॉसेस करके रिस्पॉंड कैसे करेंगे तो आप बच्चों के साथ भी यह करते हैं घरों में बच्चे बाद खाओ खाओ खेल में इस बुरी तरह मुनहमिक होते हैं हमें अंदाज ही नहीं होता तो आप यह बात समझिए कि बच्चे अगर खेल में लगा हुआ है तो आप उसको इस तरह से तंग ना करें येस उसकी तवज्ज़ पहला हासिल करें बिल्कुल तिसरी बात बच्चों को गयर सुरी कामों के लिए आवास देते हैं यानि बात सुरी रहता है कि हम बच्चों को अवास देते है बात सुनो अब बच्चा आपके आवास पे आ गया है पहली आवास पहले आगया है आप भुल भूए मैंने क्यों बुलाई तो यादी नहीं आ रहा है अपनी मिसाल दे रही है यह बहुत कम होता है अब तो मेरे साथ ऐसा मनना पहले होता था ऐसा अचा यह गलती में और भी बहुत करती है खुद मैं किशन में खड़ी हूं फिर्च भी किशन में हैं अब मैं हाल देगा आवास आ रही हूं हाद यह दर आव बास सुनो बेटा मुझे फिर्च टिमाटर ल को आवास जूर दिजाती है कि आके यह काम कर दो अच्छा फिर्चे करते हैं बच्चों को आवास दियो भूल गए इसका नुक्सान क्या होगा आप एक दफाब भूल गई दो दफाब भूल गई तिसी मरतबा क्यों बच्चा भूल जाएगा आना फिर वो नहीं आएगा कि से शुशन बच्छे को आपने काम बतानां उससे पूछना रहाएं बाइस जिम्ले इस त차 के होते हैं क्या हम अफिर उपने चम्मा फोर्न समीट के रखो अपना रूम फॉरन साफ करो बलके मैं तो अपने रूम से बाहर आती हूं तो मैं हादे से कहती हूं कि हादिया जाके फॉर्म या रूम साफ कर दो लेकिन मजबूती भी हो यह था बेलनस जो बात करता हैं बैलनस के बात कर रहे होता हैं यह बैलनस यह यह लगा है आप देख नहीं यह तक टाइम फ़तम होने वाला फिर फीविज विद्ध लगा है ऑसो कपना अपना कमरा साफ कर ने तक कैसी पांच मृट अपना खेल अपना बिल्कुल यानि अप यह नहीं हो कि बच्चा हब दरोड में काम कर रहा है उसे पत्र में पास फाइफ मिनट से इन फाइफ मिनट से अपना वाइंड आप करें काम होजे अपना रूम साफ करना है अच्छा पांच वी बात पांच वी बात भी बहुत अहम है जिस तरह हमारा प बच्चों इससे काम ने क्या लेकिन हम बच्चे की तारीब नहीं कर रहे होते हैं जैसे कल मेरी खातून को ठाच्य जाती हूं तो मेरी वालदा और मेरे वाले बच्चों को बहुत डाटते हैं बात subtractive मुझे बुरा पिलग रहा है मैंसे नहीं क्या करूं किस तरह से उनको कर की बच्चे बड़ी बेबसीं से मितफ देख रोते हैं तो मैंने से कासा आफिक टोगैदां काना दोगा ज carona बच्चे में जोसक्त करने के लिए लुकुल कोतिً एप kतारीव क्या है अरसे आफिकर तेटे से चेए कम करें हुआ है च्छ आपकी हुआ कर रहे हैं तो फूर्छं को मोगा देरी होती हैं कि वो आपके बच्चों को negative labeling करें बिल्कुल और यह negative labeling इतनी खतरनाक होती है जब बच्चा बात ने सुनता तो आप लेबल लगा देता है तो जो लेबल उसको लग गया उसके हिसाब से behave करना शुरू कर देता है यह सुझिया क्या conclude करेंगे अब कंक्लूड में यही करूंगी कि जो हमने पहले आपको चार बाते बताई हैं वो काम ना करें जो पांच बाते बताई हैं इनको करना शुरू कर दें इन्शादर बच्चे आपकी बात मानना शुरू हो जाएंगे और एक बाता खास ख्याल रख खोड़ाते हैं कोई बादाख भातादे हैं बादवाथ जोड़ू कहते हैं कि किसी भी काम होकरने के लिए मुस्तिकिल मजाजी की बोहाता है, है,. ऐसा नहीं हूं कि आपकी बात कर लिया कь बहुत भी के हैं, कि इन लोगों बस ऐसी पर बता दिया इसका दो उसली होड़ा ब आपस्